जी हाँ, ओप्पो का स्मार्टफोन। मैं परेशान हो गया हूँ इतने कमेंट्स को देख के, जहाँ पे मेरे पास हर पाँच में से चार वीडियो ओप्पो के मोबाइल के लॉक के ऊपर आ रहा है। जी हाँ, इतने ज़्यादा ओप्पो के स्मार्टफोन लॉक हो जा रहे हैं कि मुझे भी ये विश्वास नहीं हो रहा है कि किस तरह से एक ओप्पो का स्मार्टफोन इतना लॉक हो रहा है और कंपनियां कुछ कर नहीं रही है। कोई बात नहीं, कंपनी नहीं कर रही है, आपको घबराने की बात नहीं है। आपका यदि स्मार्टफोन लॉक हो गया है और आप उसे अनलॉक करना चाहते हैं तो हम आपको ये बताएंगे कि आप किस तरह से अपने ओप्पो के स्मार्टफोन को अनलॉक कर सकते हैं। जी हाँ, मैंने आपको पहले बताया कंपनियां कुछ नहीं कर रही, इसका मतलब ये नहीं कि आपका भाई कुछ नहीं करेगा। आपको सॉल्यूशन बताएगा कि आप किस तरह से अपने ओप्पो के फ़ोन में लगे हुए पिन, पैटर्न, पासवर्ड, लॉक को अनलॉक कर सकते हैं, वो भी बिना सर्विस सेंटर गए, बिना एफआरपी मारे हुए, बिना Hard Reset मारे हुए। तो चलिए, मेरा नाम है अभिषेक सिन्हा, आप देख रहे हैं रिव्यू Revealed. तो आज के इस वीडियो में हम ये जानेंगे कि यदि आपके पास ओप्पो का ए सीरीज़ का स्मार्टफोन है और आप उससे अनलॉक करना चाहते हैं तो आपको ये वीडियो काम आने वाला है। तो इस वीडियो को बिना बढ़ाए, बिना स्किप किए कंप्लीट देखें, शुरू से लेकर के एंड तक की वीडियो पूरा देखेंगे तो आप इसे सीख जाएंगे और कि, और किसी भी ओप्पो के स्मार्टफोन को आप कभी भी कहीं भी बैठे अनलॉक कर सकते हैं। आपको कोई भी एक्स्ट्रा सामान नहीं चाहिए और ना ही आपको इसमें इंटरनेट की भी ज़रूरत पड़ने वाली है। तो जी हाँ, आज के इस वीडियो में यदि आपके पास ओप्पो का स्मार्टफोन है, ओप्पो का कहने का मतलब है, यदि आप, मैंने आपको पहले बताया कि आपके पास यदि ए सीरीज है तो ज़्यादा बेटर है क्योंकि हम ए सीरीज़ के ऊपर वीडियो बना रहे हैं। लेकिन यदि आपके पास ए के अलावा एफ सीरीज़ का स्मार्टफोन है, रेनो का लाइनअप का स्मार्टफोन है, तो आप एक बार इस मेथड को ट्राई ज़रूर करना। हो सकता है कि आपका स्मार्टफोन 80% चांस है कि खुल जाएगा। नहीं खुलता है तो हम, हमें कमेंट में आप बताएं, हम आपकी हेल्प करेंगे। फिलहाल हम यहाँ पे इस वीडियो को बिना देर किए शुरू करने वाले हैं। यदि आपको हमारे वीडियो से कुछ भी हेल्प मिले तो वीडियो छोड़ने के पहले लास्ट में एक लाइक कम से कम करके जाएं और इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें उनके साथ जिनके पास ओप्पो का स्मार्टफोन है और वो इस वीडियो का हेल्प लेना चाहते हैं इसे अनलॉक करने के लिए। तो चलिए इस वीडियो को यहीं पे शुरू करते हैं। ओप्पो का स्मार्टफोन जो होता है वो एक चाइनीज़ स्मार्टफोन होता है। जी हाँ, ओप्पो, रियलमी दोनों एक ही कंपनी का नाम है और इसके एक और भी ब्रांड आते हैं जि, जिसका नाम सुन के आपको थोड़ा देर के लिए शौक लगेगा, वो है वन प्लस। जी हाँ, वन प्लस, ओप्पो, रियलमी ये सारे एक ही कंपनी के स्मार्टफोन है और इस कंपनी के जो मालिक है उन्होंने कंपनी का नाम दिया है बीबी। जी हाँ, तो ये बीबी ग्रुप के स्मार्टफोन्स कहे जाते हैं। और आपको मैं बता दूं, बीबी ग्रुप आपकी डायरेक्ट ये इन्वॉल्व है चाइना से और चाइनीज़ स्मार्टफोन का ही ये मार्केट है जो आज इंडिया में पहुंच चुका है और लोगों के हाथों हाथ ये भी मतलब आपको देखने को मिलेगा। भले ही ये सस्ता स्मार्टफोन है और आपको सस्ते स्मार्टफोन में ही बढ़िया सा स्पेसिफिकेशन दे देता है। यहाँ पे लोग ये नहीं देखते हैं कि इसका हार्डवेयर और इसके सॉफ्टवेयर में कितना दम है, बस उन्हें बस नाम का स्मार्टफोन चाहिए। जैसे कि आपने बस मैं आपको बता दूं, मैं थोड़ा सा लीक से हट रहा हूं, लेकिन ये नॉलेज भी आपके काम के लिए है। आप जानते हैं कि यदि स्मार्टफोन में 108 मेगापिक्सल का कैमरा दे दिया जाता है तो लोगों को लगता है इसका कैमरा सबसे बेस्ट होगा। तो भाई साहब आप ही समझो ना, एप्पल अभी भी 12 मेगापिक्सल के कैमरे ही दे रही है। क्या वो नहीं, क्या वो उतने पैसे लेकर के दे नहीं सकती थी 108 मेगापिक्सल कैमरे? वो नहीं देगी, क्योंकि वो जानते हैं कि सिर्फ नंबर को बढ़ाने से कुछ नहीं होता, उसके स्पेसिफिकेशन में उसके जो हार्डवेयर है उसे भी बढ़ाना पड़ता है। तो यही आपके चाइनीज़ जो कंपनियां हैं वो इसे फॉलो करती हैं और इंडियन मार्केट में या ग्लोबली वो अपने स्मार्टफोन को बेच देती हैं और लोग उसे धड़ल्ले से ख़रीदते भी हैं, लेकिन ये भूल जाते हैं कि ये कहाँ से बिलोंग करती है। जी हाँ, अब यदि बात करें कि यदि आपका चाइनीज़ स्मार्टफोन है तो इसे आप कैसे अनलॉक कर सकते हैं, तो मैं आपको मैं पहले बता दूं, चाइनीज़ स्मार्टफोन्स की जो कंपनियां होती हैं उनके स्मार्टफोन में इस्तेमाल किया गया सॉफ्टवेयर वो बिल्कुल ईजी होता है जिसे कोई भी कंट्रोल कर सकता है। मैं ये नहीं कहता कि इसके सिक्योरिटी सिस्टम को वो छेड़ने का मतलब छेड़ता है तो वो उसे अनलॉक भी कर लेगा और उसके साथ कुछ भी कर सकता है। ये बस उसके साथ ही ये काम करती हैं जिनका अपना स्मार्टफोन हो। दूसरे रियलमी में या दू-, दूसरे ओप्पो वीवो में आप ऐसा नहीं कर सकते, क्योंकि वो इतने सिक्योर तो होते ही हैं कि कोई दूसरा आदमी उसे अनलॉक नहीं कर पाएगा। तो मैं आपको पहले बता दूं, यदि ये स्मार्टफोन आपका ही है और आप अपने स्मार्टफोन को ही अनलॉक करना चाहते हैं तभी इस वीडियो में आगे जाएं, वरना ये आपकी किसी काम की वीडियो नहीं है। तो चलिए बताते हैं आपको कि आप इसे किस तरह से अनलॉक करेंगे। अब आप देख सकते हैं मेरे पास एक सामने में एक ओप्पो का स्मार्टफोन है, लेकिन ये आपका लॉक नहीं है, ये अनलॉक है। हम इसे यहाँ पे अनलॉक करेंगे और इस वीडियो में हम आपको इसे लाइव इसे अनलॉक करके दिखाएंगे। आप देख सकते हैं अभी मैंने इसे लॉक कर दिया है और ये इसका लॉकिंग इंटरफेस है। अब इसे आप एक बार जब ऊपर की तरफ स्वाइप अप करते हैं तो आपके सामने पिन पैटर्न पासवर्ड डालने का ऑप्शन आ जाता है। अब यहीं पे अक्सर लोग पहली गलती करते हैं। पहली गलती ये करते हैं कि वो जब इनका स्मार्टफोन जब अनलॉक नहीं होता है तो वो इसे यहाँ पे बार-बार गलत पासवर्ड को लगा करके खोलने की कोशिश करते रहते हैं। भले उनका खुलता नहीं लेकिन वो ट्राई ज़रूर करते हैं। ये हम, ये हम, ये इंडियंस की ये खासियत है। लेकिन दिक्कत यहाँ पे तब आता है जब आप इसमें ज़्यादा बार ट्राई करते हैं और आपको यहाँ पे कुछ टाइम का आपको एक ऑप्शन देखने को मिलता है कि जब तक वो टाइमिंग आपकी ख़त्म नहीं होगी आप इसमें दोबारा नया पासवर्ड लगा नहीं सकते। यदि आपने फिर भी नहीं माना और इसमें गलत पासवर्ड को इस्तेमाल किया तो आपका स्मार्टफोन कुछ मिनटों के लिए परमानेंट लॉक हो सकता है। पहले वो मिनट में होगा, उसके बाद फिर कुछ घंटों में चेंज हो जाएगा और आप उसे फिर अनलॉक नहीं कर पाएंगे। फिर आपको जाना पड़ेगा सर्विस सेंटर, और सर्विस सेंटर का स्टोरी हर किसी को पता है कि एक तो वहाँ जाना, ये सोच के ही डर लगता है कि कितना टाइम लगेगा, वो कब बुलाएंगे, स्मार्टफोन भी ले लेंगे और उसके बाद बाद वो कुछ दिन के बाद बुला के भी अच्छा खासा पैसा भी चार्ज कर देते हैं। तो इन सब चीज़ों से दूर रहें और जो हम आपको बता रहे हैं इसे सीख लें ताकि आप भी अपने स्मार्टफोन को अनलॉक कर सकें। अब आपको यहाँ पे करना क्या है, चले पहले वो जान लेते हैं। यहाँ पे आपको नीचे में एक ऑप्शन देखने को मिलेगा जिसका नाम होगा इमरजेंसी कॉल, जो आपको लेफ्ट साइड में देखने को मिल रहा है। हम इसे यहाँ पे क्लिक करेंगे। जैसे आप इसे क्लिक करते हैं आपके सामने एक इमरजेंसी कॉल्स ओनली वाला पेज आपको ओपन होता हुआ दिख जाएगा और यहीं से आपके स्मार्टफोन को अनलॉक करना है हमें। हम यहाँ पे बिना समय को बर्बाद किए आपको बता दें कि क्या क्या काम करना है, क्या क्या स्टेप्स आपको लेने हैं। हम यहाँ पे कोड डालेंगे जो कि है star hash eight double nine और हैश। आप जब इसे क्लिक करेंगे तो आपका इंजीनियर मोड आपको ओपन होता हुआ दिख जाएगा और यहीं पे आपको अपने स्मार्टफोन को अनलॉक करने का मेथड अप्लाई करना है। अब इसे करना क्या है, इन सारे ऑप्शनों में आपको एक ऑप्शन है जिसका नाम है मैनुअल टेस्ट, आपको उसे खोजना होगा, जो नंबर फोर पे आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो चलिए इसे यहाँ पे क्लिक करते हैं। जैसे आप इसे क्लिक करेंगे एक नया पेज आएगा और यहाँ भी आपको कुछ भी नहीं करना, बस इस तरह से आपको स्वाइप अप करना है और सबसे लास्ट के पेज पे आपको पहुँच जाना है। अब ये जो अदर का पेज है यहाँ पे आपको दो ऑप्शन पे ध्यान देना है। ये दो ऑप्शन ही आपके स्मार्टफोन को अनलॉक करेंगे। जो सबसे पहले आता है, जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी है, उसके बारे में पहले थोड़ा चर्चा कर लेते हैं। मैं इसे थोड़ा आपके लिए जूम कर देता हूँ। आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है जिस, जिसका नाम है मेन बोर्ड वर्सन, जो यहाँ पे आप देख सकते हैं। ये अभी दिखा रहा है यहाँ पे वी वन पॉइंट वन और ये भी अपने आप लॉक लॉक हुए स्मार्टफोन में क्रॉस चेक करें। यदि आपका भी वी वन पॉइंट वन आ रहा है तो इसका मतलब कि आपका स्मार्टफोन अनलॉक हो जाएगा। लेकिन यदि आपका ये नहीं है और आपका कोई और दिखा रहा है तो आप समझ लेना कि वो पुराना हो चुका है और आपको पहले इस नए वाले वर्सन में इसे अपडेट करना होगा। लेकिन अब आपके मन में फिर, आ, फिर से एक नया क्वेश्चन आएगा कि अभी तो फ़ोन मेरा लॉक है तो इसे कैसे अपडेट करूं। तो भाई साहब इसके लिए कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, बस आपको कुछ कोड्स का इस्तेमाल करना है और आपका स्मार्टफोन इस नए वाले वर्सन में चेंज हो जाएगा। लेकिन दिक्कत अब यहाँ पर यह आती है कि हर एक ओप्पो का स्मार्टफोन का अपना एक अलग अलग डेटाबेस वर्सन है या फिर मेन बोर्ड वर्सन है और सबके जो मेथड है चेंज करने के उसके हिसाब से वो अलग अलग ही है। तो सबके मैं यहाँ पे बताऊंगा तो किसी एक के साथ नाइंसाफ़ी हो सकता है। तो उससे बेटर है आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, कमेंट करें कि आपके पास ओप्पो का कौन सा हैंडसेट है और उसका मेन बोर्ड वर्सन क्या बता रहा है, ताकि हमारी टीम आपको विद इन फाइव मिनट एक रिप्लाई देगी और उस रिप्लाई से आप दो मिनटों में ही इसे चेंज कर लोगे तो आपका स्मार्टफोन भी अनलॉक हो जाएगा। अब यहाँ पे मान के चलते कि आपका सेम यही है, तो हमें कौन सा स्टेप यहाँ लेना है, बस आपको यहाँ पे एक ही स्टेप लेना है, उसके बाद आपका स्मार्टफोन अनलॉक हो जाएगा। वो जो लास्ट का स्टेप है वो है नंबर थ्री पे दिए हुए की स्टेटस को एक बार क्लिक करना। तो चलिए इसे भी क्लिक कर लेते हैं। जैसे आप इसे यहाँ पे क्लिक करेंगे आप यहाँ पे लाइव देख सकते हैं, यहाँ पे जितने भी की हैं आपके आप लेफ्ट साइड में देखें वो सारे यहाँ पे राइट साइड में पास दिखा रहे हैं, मतलब कि आपका सारा स्मार्टफोन का लॉक पिन वो सारा टूट चुका है और आपका स्मार्टफोन बिल्कुल अनलॉक हो चुका है। सिर्फ एक घंटे के लिए आप एक, एक घंटे के अंदर एक नया पासवर्ड ज़रूर लगा लें जो इजी हो और आपको याद रहे। अब हम इसे चेक करेंगे कि आपका स्मार्टफोन अनलॉक हुआ है या फिर नहीं हुआ है। तो इसे बैक करते हुए इसके होम स्क्रीन पर चलेंगे और देखते हैं क्या हुआ। और फ्रेंड आप देख सकते हैं हमारा ये मोबाइल जो है वो अनलॉक हो चुका है, मतलब कि हमारा ये स्मार्टफोन इस मेथड से अनलॉक हो गया। यदि आपका भी स्मार्टफोन अनलॉक हो गया है तो बिना देर किए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट करके बताएं कि आपने इस वीडियो से क्या सीखा। और यदि आपका स्मार्टफोन अनलॉक नहीं हुआ है तो आप कर क्या रहे हैं, बिना देर किए चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट में बताएं कि आपके पास ओप्पो का कौन सा स्मार्टफोन है और उसका मेन बोर्ड, उसका मेन बोर्ड वर्जन क्या है, ताकि हमारी टीम आपको रिप्लाई देगी और आप उस रिप्लाई से अपने हैंडसेट को अनलॉक कर पाएंगे।